नहीं धम रही है सनी दोल की आधी बॉडर टू और लाहॉर 1947 के बाद करेंगे साउथ की एक्शन फिल्म सनी ने खुद कर दी है इस एक्शन से लबालब फिल्म की अनॉंसमेंट और दे दिया है अपने फैंस को सौगार तो आये जौनते हैं कि आकिर ये फिल्म कैसी होने वाली ये कब से फ्लोर पर जाएगी और इसको कब रिलीज किया जा सकता है देखिए सनी दोल ने बॉडर टू के अनॉंसमेंट के बाद सनी ने एक नई फिल्म की अनॉंसमेंट कर दी है जिसे वह इंडिया की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बिता रहे हैं कमाल के बाद तो यह है क इस फिल्म को राजकुमार संतोशी डारेक्ट कर रहे हैं इसके साथ वो एक मले आलम फिल्म की रीमेक भी कर रहे हैं जिस पर 2022 में काम शुरू हुआ था लेकिन किसी वोजो से माम लाख ही सकता ही रहा यह फिल्म सुरिया नाम से बन रही है जो साल 2018 में आई मले आलम फिल्म का रीमेक है इसकी भी शूटिंग वो चौल्दी ही शुरू करने माले हैं और अब इन सभी के बाद अप सनी ने अगली फिल्म भी अनौन्स कर दी है जिससे SDGM नाम से बुलाया जा रहा है SDGM दो नामों से मिलकर बना है सनी देवल और गोपी चंद मलनेनी गोपी चंद जाने को मेत्री मूवी मीकर्स और पीपल मीडिया फैक्टरी साथ मिलकर प्रोडियूस कर रहे हैं अला कि फेल्म की शूटिंग कबसे होगी फेल्म प्लोर पर कबसे जाएगी यह तारीख रिवील नहीं की गई है और नाहीं यह बताया गया है कि फेल्म को कब रिलीज किया की जानकारी के लिए बिताओ दें कि गदर टू के बाद से सब्सक्राइब की जोली में बहुत सारी फेल्म गिरी हैं गदर टू ने भले ही बहुत अगड़ी कमाई की हो मगर इसे कुछ रिव्यूज नहीं मिले थे कहां गया कि गदर टू में पहली वाली फेल्म को ही भुना करने लगे हैं वेल अब देखने वाले बात होगी कि सद्धे और गोपी चौंद की यह जोडी मेकर्स को कितना फाइदा पहुंचाती है यह तो फेल्म बनने के बाद ही पता चलपाएगा खेर आप बिताओ यह सद्धोर के इस फ़ल्म को देखने के लिए आप कितने सब्सक के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूड को और येस डोंट फोगेट तो प्रेस देल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएँ